नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं the inside story. Inside story में आज बात होगी पहलवानों की और बाहुबलियों की। जी हां, क्योंकि पहलवानों पर बाहुबली जो है भारी पड़ गए हैं। हम बात कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के सांसद महोदय की। जी हां, बृजभूषण शरण सिंह। इन पर गंभीर आरोप लगाए हैं जो देश के जाने माने पहलवान हैं उन्होंने, जो महिला पहलवान हैं जिनका नाम है विनेश फोगाट, उनका नाम है साक्षी मलिक। ऐसे लोग धरना दे रहे हैं जंतर मंतर पर और कह रहे हैं कि इन्होंने हमारा शोषण किया है। इसके पीछे की क्या कहानी है, अभी क्या चल रहा है और क्या राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में बात हो रही है, इस पर जो है आज हम बात करेंगे। Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे बीच है। संजीव जी, बहुत बड़ा आरोप ये एक बीजेपी सांसद पर लगा है कि इस तरह से शोषण कर रहे हैं उस सरकार में जिसके मुखिया बेटी बचाओ का नारा देते हैं या फिर जब भी जीत कर बेटियां आती हैं तो मीटिंग करते हैं, उनके साथ मिलते हैं और गर्व से उनकी पीठ थपथपाते हैं।
देखिए, जो सामान्य कानून कायदे होते हैं वो ख़ास लोगों के लिए बदल जाते हैं। लोकतंत्र की सबसे बड़ी त्रासदी यही रही है। और बृजभूषण शरण सिंह कोई सामान्य व्यक्ति नहीं है, वो कोई सामान्य सांसद नहीं है। मैं आपको एक वाकया बताता हूं कि पिछले दिनों संसद में, अभी साल नहीं लगा है इस घटना को, एक मंत्री जी जिनसे वो बार बार समय मांग रहे थे मुलाकात के लिए, अपने क्षेत्र की समस्याएं डिस्कस करने के लिए, और उन्हें समय नहीं मिल पा रहा था, तो वो मंत्री जी उन्हें मिल गए और उनसे उन्होंने कहा कि आपसे मैं समय मांगता हूं, आप समय नहीं देते हैं।
हम्म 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 हम्म
और मंत्री जी ने कुछ हनक में बोला होगा, वो मंत्री हैं, और ये देश की संसद के भीतर घटित हो रहा है ये ये घटना जिसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं।
हम्म हम्म
और जैसे ही मंत्री जी ने कुछ ऐसी वैसी बात कही, तुरंत तू तड़ाक और मारपीट के लहजे में आ गए बृजभूषण शरण सिंह।
हम्म
उनके ही पार्टी के वो सांसद और मंत्री थे, जाहिर है उनके ही पार्टी के रहे होंगे।
हम्म
और उन्होंने कहा कि तुम्हारी अनुकंपा से मैं छह बार का सांसद हूं, नहीं बना हूं।
हम्म
और उन्होंने जो वहां पे स्थिति बनी उसमें मंत्री जी को बचा के ले जाना पड़ा,
ये है दबंगई का आलम,
जो कि संसद में भी चलता है।
हम्म
बाहर आए, जो हम लोगों ने पूछा उनसे तो बोले हाँ मैंने किया उसको।
हम्म
और मैं बार बार उससे समय मांग रहा था और वो समय नहीं दे रहे थे।
हम्म। हम्म।
आपने पिछले दिनों देखा एक मंच पर उन्होंने एक पहलवान को थप्पड़ मार दिया सबों की मौजूदगी में।
हम्म।
2019 का जो उनका हलफनामा है,
हम्म।
जो चुनाव में पर्चा दाखिल करते वक्त आपको लिखना पड़ता है, उसमें उनके ऊपर डकैती और इस तरह के केसेस उन्होंने खुद लिखे हैं, हम पर दर्ज है,
हम्म।
हत्या के प्रयास वगैरह वगैरह। तो बृजभूषण शरण सिंह कोई सामान्य व्यक्ति तो है नहीं।
सामान्य तो ये बच्चियां भी नहीं हैं जो देश का नाम विदेशों में रोशन करके आई हैं, ओलंपियंस हैं, वो अगर इस तरह का आरोप लगा रही हैं, यानी कि कुछ ना कुछ तो दाल में काला है। ऐसा नहीं कि जब बृजभूषण ये कहते हैं, इस बात का जिक्र करते हैं, मैं नोट करके लेके आया हूं कि मैं फांसी पर चढ़ जाऊंगा, जब पहली बार उन्होंने कहा, दूसरी बार कहा कि मैं मुंह खोलूंगा तो सुनामी आ जाएगी, मैं किसी के अनुकंपा से यहाँ नहीं बैठा हूँ, जनता के बीच से चुन के बैठा हूँ, तो फिर आप कुछ भी करिएगा क्या?
हमारे देश में देखिए पहलवानी कौन लोग करते हैं, पहलवानी जैसा खेल कौन खेलता है?
हम्म।
जो कमजोर गरीब पृष्ठभूमि से आता है, ग्रामीण पृष्ठभूमि से आता है, खेतिहर ग्रामीण पृष्ठभूमि से ज्यादातर लोग आते हैं।
हम्म। हम्म।
जो अच्छे घरों के लोग होते हैं वो तो टेबल टेनिस, लॉन टेनिस, इस तरह के खेलों में अपनी जगह बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
ये खेल तो उनका ही है जो गांव की ज़मीन और उसकी मिट्टी की सौंधी खुशबू के साथ अपने कला को निखारते हैं, और कितना मेहनत लगता है एक पहलवान के बनने में, और फिर उस पहलवान के बनने से लेकर के उसके किसी अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा में उस पोडियम तक पहुंचने में, जो कि जीत का पोडियम होता है।
हम्म।
और जब वो खिलाड़ी अपने पीछे भारतीय तिरंगा को लेकर दौड़ता है पूरे उस परिसर में जहां वो मैच जीतता है, तो किस तरह से हर व्यक्ति गौरवान्वित हो जाता है।
हम्म।
और ये यात्रा जो होती है बहुत आसान नहीं होती है। आज वो लोग मैट बिछा हुआ है लेकिन जंतर मंतर पर बिछा हुआ है, उस पर प्रैक्टिस पहलवानी का नहीं चल रहा है, उस पर राजनीतिक जोर जबरदस्ती चल रही है।
हम्म। खुशी के आंसू नहीं है वहां पर।
और जो आंसू गिर रहे हैं वो आप ये समझ लें कि आ, आ, हमारे देश की वो बेटियां जो इतनी गुर्बत और गरीबी से निकलती हैं, और देश ने जब दो फिल्में बनी पहलवानी पर पिछले दिनों, सुल्तान और दंगल, और दंगल में जिस तरह से कहानी को गढ़ा गया, कहा गया, तो ये समझ में लोगों के आया कि ये बहुत आसान प्रोजेक्ट नहीं होता है किसी पहलवान को बनाना, और लड़कियों का पहलवान बनना तो और भी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि इतनी ज़्यादा सामाजिक बाधाएं हैं।
हम्म। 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 हम्म।
वैसे लोग जब मेडल जीत करके आ जाए और जब वो शिकायत करने लगे जब अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा स्पर्धाओं में विनेश दो बार वर्ल्ड चैंपियनशिप जीत चुकी हैं, वहाँ वो मेडल जीत चुकी हैं, साक्षी रियो ओलंपिक्स जीत चुकी हैं, ब्रॉन्ज मेडलिस्ट थी वहाँ पे, वो लोग अगर शिकायत कर रही हैं और वो भी दुख के साथ कहना पड़ता है यौन शोषण का शिकायत, तो फिर ये संभव है कि आ, आ, अपना पक्ष भी हो बृजभूषण शरण सिंह का।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन आ, आज तीन दिन हो जाए, चार दिन हो जाए और कुछ हुआ नहीं है, इस दिल्ली की कड़क कड़कती ठंड में वो बैठे हुए हैं, ये तो बड़ी अजीब बात हो गई ना।
हम्म।
तो इसका मतलब है कि बृजभूषण शरण सिंह बहुत सामान्य व्यक्ति नहीं है, बहुत ही ज़्यादा मजबूत व्यक्ति हैं कि उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हो रहा।
इतने मजबूत कि सरकार के जो कर्ता धर्ता या फिर एक चेहरा उनसे भी ज़्यादा मजबूत है क्या वो? एक तो जो आरोप लगाया गया, विनेश ने कहा कि सब कुछ पता है, हमने सब कुछ प्रधानमंत्री को बताया है। अगर प्रधानमंत्री जी को सब कुछ पता है तो इससे ज़्यादा किसी को बताने की क्या ज़रूरत हो सकती है क्या इस देश में? और उसके बावजूद अगर जंतर मंतर पर धरना देने के लिए बैठना पड़े तो फिर ये जो तमाम वादे दावे पोस्टर बाजी होती है, ये सब तो झूठ नजर आएगा ना।
देखिए, उन्होंने जिनको बताया
हम्म।
और उसके बाद उस पर एक्शन नहीं हुआ, तभी तो जंतर मंतर पे नजर आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो बृजभूषण बहुत विशेष हैं और आप ये देखिए कि क्यों विशेष हैं।
तो उससे भी, उनसे भी ज़्यादा है। हम्म।
उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली दफा वो सांसद बने और उसके बाद से निन्यानवे से लेकर अब तक लगातार सांसद हैं वो, और किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से नहीं, वो गोंडा से भी रहे हैं, बलरामपुर से भी रहे हैं, वो अभी कैसरगंज से सांसद हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और जो पूरा इलाका है देवी पाटन मंडल गोंडा, यानी कि बस्ती से लेकर गोंडा तक, उनका हर कंस्टिट्यूएंसी में दखल है, चाहे वो लोकसभा हो या विधानसभा हो।
हम्म।
और अगर एक रफ एस्टिमेट देखा जाए तो विधानसभा में करीब पंद्रह ऐसी सीटें हैं जहां उनके जाने से प्रभाव पड़ता है।
हम्म।
लोकसभा की तीन चार सीटें ऐसी हैं, गोंडा है, कैसरगंज से तो खुद ही है, बलरामपुर है, अयोध्या है, इन सब जगहों पर जो है उनकी एक तरह से इन्फ्लुएंस काम करती है।
हम्म। हम्म।
तो क्या ये वजह है? वो जिस जाति से आते हैं, क्या वो एक प्रभावशाली जाति विशेष के लोगों में गलत संदेश देगा, इसलिए डर रहे हैं लोग उनके ऊपर कोई एक्शन लेने में, या फिर एक्शन लेने वालों को यह लगता है कि दरअसल यह आरोप गलत है?
और वो पाक साफ है। दो ही चीजें हो सकती।
लेकिन जब ये कहते हैं कि मैं मुंह खोलूंगा तो सुनामी आ जाएगी, वो क्या कह रहे होते हैं दरअसल? वो कुछ और इशारा कर रहे होते हैं क्या कि कुछ और नाम एक्सपोज हो जाएंगे, हम अगर एक्सपोज हुए तो हमाम में हर कोई नंगा है, ये बात कह रहे होते हैं।
अब वो सुनामी तो जो मौजूदा विध्वंस है उससे ज़्यादा बड़ा विध्वंस आ जाएगा।
हम्म।
कुछ सुनामी का मतलब तो यही होता है, जो एक ही बार सुनामी हम लोगों ने याद में देखा है, तो वो सुनामी तो इसका मतलब है कि और भी बड़ा विध्वंस लेकर आ जाएगा।
हम्म। हाँ। <laughs>
तो वो ये कह रहे हैं कि मैंने मैंने मुंह खोला तो सुनामी आएगा, और उन्होंने आज मुंह नहीं खोला।
हम्म। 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 उनके
प्रस्तावित प्रेस वार्ता रद्द हो गई, पहले बारह बजे, फिर चार बजे, और उसके बाद फिर सात बजे, और फिर रद्द।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो सचमुच सुनामी लाने से उन्हें कोई रोक रहा है, कोई रोक रहा है, कह रहा है सुनामी मत लाइए।
कोई तो रोक रहा है, और खेल मंत्री अभी तक कहाँ थे? दो तीन दिन हो गए, अट्ठारह तारीख का ये मामला है, अट्ठारह तारीख से ये लगातार चल रहा है।
दिल्ली में नहीं थे, कल रात दिल्ली पहुंचे हैं।
तो जानकारी वानकारी रखते हैं कुछ? वैसे तो हर मामले पे गोली मारो करते हैं, अब इस मामले पे कुछ नहीं कह रहे।
नहीं, वो गुरुवार जब पहुंचे तो उन्होंने दस बजे से चार घंटे बैठक कर दी रात के दो बजे तक।
हम्म। कोई नतीजा निकला?
फिर सुबह उन्होंने कहा आइए दो ब्रेकफास्ट पर मीटिंग करेंगे, लेकिन पहलवान नहीं आए।
हम्म।
फिर से शाम को यानी कि शुक्रवार शाम बैठक चालू है, और जिम्मेदारी तो आखिरकार उन्हीं की है।
हम्म।
देखिए, फेडरेशन भले ही ऑटोनॉमस होते हैं, उसमें अपना चुनाव होता है, पर फेडरेशन को पैसे कौन देता है?
हम्म। हम्म।
सरकार ही तो देती है ना। और सबके सब फेडरेशन इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के ही तहत आते हैं ना।
हम्म।
तो कोई टेक्निकल वजह बता करके हम एक्शन नहीं ले सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा कायदे की बात नहीं हुई।
हम्म।
एक्शन अगर लेना है तो लेना है। वो फिर देखिए क्या होता है कि एक लोकतंत्र में लोक लाज होता है।
हम्म।
ऐसे आरोप अगर लग जाए, और ख़ासतौर पर उन बेटियों के द्वारा जिनकी वजह से कभी इस पूरे देश का सर सम्मान से ऊंचा उठा हो, तो फिर दुख तो है। और इस बात के बावजूद अगर एक्शन नहीं लिया जा रहा है तो कोई मजबूरी है।
हम्म।
अब इसका राजनीतिक पक्ष देखिए हिमांशु, मैंने बताया कि कहीं बृजभूषण शरण सिंह जिस समाज से आते हैं वहां गलत संदेश न चला जाए, ये एक दुविधा अगर है, तो दूसरी तरफ दुविधा ये है कि ये जितने पहलवान हैं ये भी विशेष समाज से आते हैं, जाट समुदाय से आते हैं, हरियाणा के हैं।
हम्म। हम्म।
तो क्या राजनीतिक समीकरणों को साधने के क्रम में ये डिले हो रहा है?
हम्म।
ये डिले क्यों हो रहा है? कहीं ऐसा तो नहीं है कि खट्टर साहब की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार यहाँ चल रही है, योगी आदित्यनाथ जी की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार यूपी में भी चल रही है, हरियाणा और यूपी दोनों जगह भारतीय जनता पार्टी है, और कहीं गुणागणित वोटों का ही तो प्रभावित नहीं करने लगा है। देखिए, ये चिंता अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण तब है जब काउंटडाउन 2024 का शुरू हो चुका है और ऐसे में मुझे ये लगने लगा है अब कि कहीं ये सियासी गुणा गणित में भी ये पूरा मामला जाकर फंस तो नहीं गया है।
हम्म।
पुलिस केस अगर इस तरह के मामलों में होता है तो फिर कार्रवाई होने शुरू हो जाती है, क्योंकि अगर महिलाएं धाराएं ऐसी आईपीसी में हैं, इंडियन पीनल कोड में हैं कि अगर महिला जाकर किसी थाने में शिकायत इस तरह की करती है और कहती है कि हमारे पास सबूत हैं, तो फिर वो एफआईआर होने के बाद एक्शन भी शुरू हो जाता है।
हम्म हम्म। सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा यही सवाल पूछा जा रहा है कि सबूत है, सब कुछ है, तो फिर यार धरने पर क्यों बैठे हैं, एफआईआर करिए, सीधे कार्रवाई क्यों नहीं हो रही?
देखिए, ये सामान्य तरीके से तो बात समझ में आती है, लेकिन इस स्थिति की कल्पना कीजिए कि कोई व्यक्ति इंटरनेशनली अक्लेम्ड स्पोर्ट्स स्टार है, विनेश और साक्षी।
हम्म। हम्म। हम्म।
विनेश और साक्षी ही दो ऐसे एथलीट्स हैं, पहलवान हैं, जो कह रही हैं कि हमारे साथ शोषण हुआ है और हमारे पास एविडेंस है।
हम्म।
आप ये समझिए कि अगर वो ये कहकर सबूत नहीं दे पाती हैं तो जितना सम्मान उन्होंने अभी तक कमाया है वो सब खत्म हो जाएगा।
हम्म।
उन्होंने अपना करियर दांव पर लगा दिया है इस एक वाक्य के पीछे।
हम्म।
अगर वो झूठी साबित हो जाती है
हम्म।
तो फिर वो केवल झूठी साबित इस मामले में ही नहीं होंगी, उनका जो पूरा एक ऑरा है जो क्रिएट हुआ है उनके आसपास, ये तो वो पात्र हैं जिनके आसपास फिल्में और कहानियां बन रही हैं, ये तो वो लोग हैं, वो कैसे ढह जाएगा वो अच्छी तरह से जानती हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल।
इसलिए जुबान अगर खोला है उन्होंने तो कुछ तो होगा, पहली बात। दूसरी बात जो बहुत महत्वपूर्ण है कि भारतीय कानूनों में कभी भी किसी महिला के साथ अगर कोई अत्याचार हुआ है तो फिर ये बात बहुत स्पष्ट है कि पब्लिकली वो बात नहीं बताई जाएगी,
हम्म। हाँ।
वो बात पब्लिकली नहीं बताई जाएगी।
हम्म।
तो ये जो पूछ रहे हैं कि बता किनके साथ हुआ है, सांसद महोदय ने भी पूछा है, बतावें तो सबूत तो दें, ये पब्लिकली नहीं दिया जाएगा।
हम्म। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। मीडिया एथिक्स भी है कि आप उनका नाम नहीं या फिर शक्ल है तो शक्ल नहीं दिखाते हैं वो।
वो इसलिए है कि कि 164 के तहत ये बयान सीधे मैजिस्ट्रेट के पास दर्ज होता है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये सही बात है। हम्म हम्म, बिल्कुल।
जिनको कानून की जानकारी नहीं है वो वही ऐसा बोल सकते हैं।
हम्म। यौन शोषण के मामले में तो खास तौर पर।
इसमें इसमें थाने में भी नहीं दर्ज होता है, इसमें सीधे मैजिस्ट्रेट के पास जाकर के दर्ज होगा।
हम्म हम्म। हम्म।
और मैजिस्ट्रेट के पास जो आपने लिखा है
हम्म।
फिर उस वो आपका जो है वो फाइनल आर्गुमेंट मान लिया जाता है, उसमें पुलिस का कोई रोल नहीं होता है।
हम्म। उससे आप पलटते भी नहीं।
बाकी मामलों में तो पुलिस चार्जशीट बनाती है, एक सौ चौंसठ के तहत अगर बयान होता है इस तरह के मामलों में तो वो सीधे मैजिस्ट्रेट के पास होता है, फिर उसमें पीछे हटने का कोई सवाल नहीं होता है।
हम्म।
उसके बयान को लिखकर पढ़ करके और फिर वहाँ मैजिस्ट्रेट साहब दस्तखत करते हैं, फिर वो महिला जो आरोप लगा रही है वो दस्तखत करती है।
हम्म।
तो ये नाम सामने नहीं लिया जाता है, बोला नहीं जाता है।
हम्म।
पर मैं ये कह रहा हूं कि बात वहां तक जाने की भी नहीं है। बात यह है कि कहीं जो कल ऊर्जा दिख रही थी कि भाई एक्शन हो जाएगा, आज वो ऊर्जा नहीं दिख रही है।
हम्म। हम्म।
क्या क्या कुछ घटा है? कुछ जो एक था कि पहलवानों के साथ है और तुरंत बुलाया गया था, ऑफिशियल्स पहुंच गए थे, आज कुछ घटा है क्या?
हम्म।
ये एक बात लगने लगी है, क्योंकि उन्होंने भी, सांसद महोदय ने भी गोंडा जाकर के और अपना पांव जमा दिया है और कह दिया है कि भाई बाईस तारीख से पहले मैं तो इस्तीफा नहीं दूंगा।
हम्म।
रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया ने अपना जवाब भी दाखिल कर दिया है, जो बहत्तर घंटे का टाइमलाइन सरकार की तरफ से दिया गया था। यानी कि दोनों तरफ से अब टाइट सिचुएशन है, दोनों अड़ गए हैं।
अगर आप दबंग हैं और उस पोजीशन पे हैं, सरकार में हैं, तो कितना भी बड़ा कोई देश का परमवीर चक्र विजेता आ जाए, वो आपके आगे फिर कुछ नहीं है। ये इस बात से साबित होता है, एक उदाहरण है ये अपने आप में, जो कि दुखद स्थिति है।
ये तो है ही, ये तो है जी जी बिल्कुल।
कानून से ऊपर है वो, वो हर चीज़ से ऊपर है, वो सरकार से भी ऊपर है।
देखिए, इस बात को तो आप इंडिविजुअल मेरिट से कुछ हासिल करते हैं तो सम्मान तो आपको मिल जाएगा, लेकिन ताकत तो लोकतंत्र में राजनीतिक सत्ता ही देती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और राजनीतिक सत्ता जिन खिलाड़ियों ने चुनाव लड़ लिया
हम्म।
तभी जाकर के आपने देखा होगा कि खिलाड़ी लोग भी अब चुनाव लड़ने लगे हैं।
हम्म।
रविंद्र जडेजा की पत्नी वो इस बार विधायक बनी है।
हम्म। हम्म।
और मुझे याद है एक घटना घटी थी, रविंद्र जडेजा की पत्नी कहीं जा रही थी तो किसी कांस्टेबल पुलिस वाले ने पकड़ लिया, ट्रैफिक वायलेशन हुआ था, और फिर उन्हें वो वो वीडियो बड़ा वायरल हो गया था, उन्हें फिर थाने जाना पड़ा था और बड़ा, तो उन्होंने सोचा कि काम ऐसे नहीं चलेगा, भले ही मैं रविंद्र जाडेजा की पत्नी हूँ, और वो विधायक बनी आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी की।
हम्म। हम्म। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं।
और ऐसे बहुत, हाँ, और बहुत से बहुत से लोग हैं।
गौतम गंभीर सांसद हैं यहाँ से, दिल्ली से।
तो ये बात तो बहुत जगजाहिर है कि आप कितना भी बड़ा ओहदा हासिल कर ले अंतर्राष्ट्रीय जगत में अपनी व्यक्तिगत क्षमताओं पर, मेधा पर, लेकिन राजनीतिक सत्ता तो राजनीतिक सत्ता होती है। पर छह बार से किसी सांसद को अगर मोदी जी ने मंत्री नहीं बनाया है तो कोई बात तो होगी।
हम्म। अच्छा, एक चीज और मैं अभी देख हम्म।
बृजभूषण शरण सिंह छह बार से सांसद है
हम्म।
और मोदी जी ने उन्हें मंत्री नहीं बनाया।
हम्म।
उनको इस लायक नहीं समझा गया। इस सीनियरिटी के बावजूद कोई उन्हें हरा नहीं पाता है उनके क्षेत्र में। उनकी पत्नी भी सांसद रह चुकी हैं, अभी ज़िले में कोई पद रखती हैं।
हम्म।
उनके दोनों बेटे
हम्म।
राजनीति में हैं और एक बेटा तो दो बार से विधायक है।
हम्म।
इतने कद्दावर व्यक्तित्व वाले राजनीतिज्ञ को मोदी जी ने अपने मंत्रिमंडल में जगह नहीं दिया है, तो कोई बात होगी।
अच्छा, एक तरफ एक तरफ ये आरोप हैं, तमाम चीज़ें हैं, दूसरी तरफ ये जो चीज़ें बंटती हुई भी नज़र आ रही हैं। मैं देख रहा था कि नरसिंह यादव हैं, सी डब्ल्यू जी गोल्ड मेडलिस्ट हैं, ये ये कह रहे हैं कि सबको मौका देते हैं बृजभूषण जी, उनके खिलाफ जो है साजिश हो रही है, उनके समर्थन में उतर आए हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने समर्थन किया है। एक तरफ समर्थक हैं, एक तरफ ये पब्लिक सपोर्ट जो है, विनेश हो या फिर साक्षी हो, बजरंग पुनिया भी वहाँ मौजूद हैं, ये सब तमाम लोग हैं वहाँ पर, इन सबको मिल रहा है। इस बीच में जमकर राजनीति जो हो रही है उसमें ये सारे मामले कहीं ना कहीं इसकी गंभीरता भी कम होती हुई आपको नजर आ रही है।
देखिए, INSIDE STORY इसमें यही है कि सरकार ने दबाव अपना बनाया है। सरकार चाहती है कि वो ये पद छोड़ें,
हम्म।
रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का पद छोड़ें। पिछले करीब ग्यारह सालों से वो इस पद पर बने हुए हैं।
हम्म।
चार चार साल के लिए एक बार आप बनते हैं, तो ये तीसरी दफ़ा है, तो वो ये पद छोड़ें, इतना लंबा कार्यकाल, इसकी आवश्यकता क्या है आपको?
तीसरी बार है।
तो एक दबाव सरकार ने बनाया और सरकार इस बात से कहीं कन्विंस नज़र आती है कि खिलाड़ियों के सम्मान में अगर आ, कोई बात खलल पड़ती है तो लोगों का दिल टूटता है, क्योंकि सिंपथी इस मामले में तो खिलाड़ियों के साथ है और कोई खिलाड़ी इस तरह से सामने नहीं आता है।
हम्म।
आप उसे बोल दीजिए कि ये एक जाति विशेष की समस्या है या एक राज्य विशेष के लोग हैं, या अब तो ये भी कहा जा रहा है कि एक परिवार विशेष के लोग हैं, तो ये बड़ा गलत होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखिए,
अगर हम कहते हैं अध्यक्ष पद से ये इस्तीफा दे भी देते हैं तो क्या भारतीय जनता पार्टी अगली बार टिकट देगी? क्योंकि ऐसे व्यक्ति पर जिस पर इस तरह के आरोप हैं और देश की बेटियां लगा रही हैं जिनका बड़ा सम्मान है, टिकट देंगे क्या अगली बार?
अब देखिए, ये तो भारतीय जनता पार्टी को तय करना है, लेकिन मुझे लगता है कि नहीं, पर इसमें विनेबिलिटी का फैक्टर है।
नहीं, बड़ा कंफ्यूज, किरकिरी वाली बात हो गई है। हम्म।
बृजभूषण शरण सिंह एक विनेबिलिटी के फैक्टर को साथ लेकर चलते हैं,
हम्म। नहीं तो जी, जीत जाते नहीं तो जीत जाते हैं तो क्या आप किसी को भी रख लेंगे?
बार बार जीतते हैं।
आप कोई आपकी आपकी पार्टी का कुछ उद्देश्य है, आपकी पार्टी कहते हैं आप संस्कारों वाली पार्टी है, ऐसे असंस्कारी लोग, मैं मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं उन पर आरोप लग रहे हैं जिस तरह से देश की बेटियां लगा रही हैं, तो अगर उन पर आरोप लगे असंस्कारी व्यक्ति को आप संस्कारी पार्टी में कैसे रख सकते हैं?
नहीं, पर संस्कारी बिल्किस बानो वाले मामले में जिनको कहा था विधायक जी ने, उन विधायक जी को दिया गया था गुजरात में।
और वो जीते भी। देखिए, विनेबिलिटी बहुत बड़ी बात होती है और, और वहाँ दबाव बनाया जा रहा है, दबाव बनाया जा रहा है दिल्ली से कि भाई इस्तीफा दीजिए।
तो आज की डेट में वो सब चीज़ें खाली कहने की हैं, किताबी ज्ञान है।
अब उनकी समस्या क्या है कि बृजभूषण शरण सिंह अभी गोंडा में है, अपने गृह क्षेत्र में है।
हम्म।
अरे वहां पर अगर ये आरोप के साथ वो पीछे हटे कि भाई यौन शोषण के आरोप में, तो उनके भी दुश्मन है, उनकी भी प्रेस्टीज है, वो फंसी पड़ी है।
हम्म। हम्म।
तो कोई ऐसी एग्जिट, ऑनरेबल एग्जिट पॉइंट सम्मानजनक तरीके से निकला जाए, कोई ऐसी जगह ढूंढ रहे हैं।
हम्म। अयोध्या में वही होगा।
बस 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 वही है। <laughs> 22 तारीख को ये जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की एजीएम वहां होनी है, एनुअल जनरल मीटिंग होनी है, और संभवतः उस एनुअल जनरल मीटिंग में, क्योंकि कार्यकाल के भी अब बस 6 महीने बचे हैं और 3 कार्यकाल के बाद चौथी दफा कोई बन नहीं सकता है, उसे 4 साल का गैप लेना पड़ेगा, जिसको कूलिंग पीरियड कहते हैं।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हम्म।
तो 4 साल का गैप वैसे भी आना है, तो और 6 महीने पहले छोड़ने में कहीं कोई हर्ज तो है नहीं।
हम्म। हम्म।
तो वो एक सम्मानजनक तरीके से एग्जिट करना चाहते हैं और ये मौका संभवतः सरकार उनको देना चाहती है।
हम्म।
इसी कारण से हम देख रहे हैं कि टाइम डिले हो रहा है।
नहीं, इस पे तो कानूनी कार्रवाई भी तो बनती है। आप सिर्फ आपने आपने यौन शोषण किया है या फिर किसी का मानसिक शोषण किया है, ये तो कानून में है कि आप किसी का शोषण थोड़ी ना कर सकते, आप कितने भी पद पे बैठे हो।
दो स्तरों पर बनती है, दो स्तरों पर बनती है। एक तो यह है कि स्पोर्ट्स फेडरेशन जो है उनके अपने स्पोर्ट्स कोड होते हैं और उसके तहत अगर कोई जाकर के कंप्लेन दर्ज कराता है तो वहां एक्शन लिया जा सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
फेडरेशनों में भी कानून होते हैं, सेक्सुअल हैरेसमेंट और इस तरह के कानून होते हैं।
हम्म।
दूसरा जो देश का कानून है जो हम सबके लिए है, आईपीसी, सीआरपीसी, एविडेंसेस एक्ट, इसके तहत आप आईपीसी की धाराएं हैं उसके तहत आप दर्ज करें केस और वो।
हम्म। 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 हम्म।
पर इन खिलाड़ियों ने ऐसा लगता है कि मैटर को वहां तक ले जाना उचित नहीं समझा है। वो चाहते हैं कि ये व्यक्ति हट जाएं तो मौजूदा समस्याएं जो हैं वो अपने आप हट जाएंगी, और जो हमारे साथ हुआ नहीं हुआ, इसमें से देखिए ज़्यादातर वो खिलाड़ी हैं जो अब बहुत ज़्यादा सक्रिय आपको ज़्यादा दिन नहीं दिखेंगे। तो इनका ये दलील है कि हम भविष्य के लिए चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं, क्योंकि बहुत से लोग हैं जिनकी उम्र 30-32 साल हो गई है, तो ये अपने प्राइम को या तो अपने प्राइम पर हैं या फिर प्राइम को धीरे-धीरे पार करने लगे हैं, पर ये फेडरेशन के लिए कुछ करके जाना चाहते हैं और उस कारण से ये सामने आगे आए हैं।
आपके साथ गलत हुआ, आप कह रहे हैं कि हमारे साथ कुछ लोग यहाँ बैठे हैं उनके साथ भी गलत हुआ, और ऐसे हम बहुत सारे लोगों को जानते हैं जिनके साथ गलत हुआ। गलत हुआ जिसने किया आपके सामने है, आप सामने आए भी हैं, लेकिन आप ये चाहते हैं कि वो बस पद से हट जाए।
पर ये क्यों चाहते हैं, ये प्रश्न भी है, क्योंकि अगर वो परसों पद से हट जाते हैं तो फिर उनसे ये प्रश्न किया जाएगा उन खिलाड़ियों से कि क्या अब आप पुलिस में जाएंगी,
हम्म। हम्म। हम्म।
अब आप पुलिस में जाएंगी क्या, और क्या आप दर्ज कराएंगी केसेस?
हम्म। एक चीज़ और जो कही गई वहाँ पे जब मीडिया बंधु बैठे हुए थे कि डर डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, जान से मारने की धमकी तक दी जा रही है। कहा जा रहा है, जैसे विनेश ने इस बात का जिक्र किया कि मैं टोक्यो ओलंपिक से वापस आने के बाद ज़िंदा रहूँगी या नहीं रहूँगी ये भी नहीं पता था, इस तरह की स्थिति बन गई थी।
नहीं देखिए, वो तो बृजभूषण शरण सिंह की अपनी एक छवि है और बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर टाडा का भी केस लगा, हालांकि वो बरी हो गए और दाऊद इब्राहिम से नाम जोड़ा गया, हालांकि उन सबों में वो बरी हो गए और कोई भी ऐसे आरोप आज की तारीख में उनके ऊपर नहीं है।
लेकिन हाँ। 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 हम्म। हम्म।
पर, पर देखिए, the reputation precedes the man, वो एक बाहुबली की तरह सामने आते हैं और उनकी छवि उस तरह से बनी है, बनाई गई है।
हम्म। हम्म।
तो मैं मानता हूं कि ये जो डर है लोगों के, मैंने बताया ये बड़े सामान्य घरों के लोग होते हैं, जो छोटी बाड़ी छोटी खेती बाड़ी होती है इनकी, इनके माँ बाप खेल में इनको इसीलिए लाते हैं कि इससे सरकारी नौकरियां हो जाती हैं, तो इस तरह की सोच वाले लोग होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बृजभूषण शरण सिंह तो बहुत बड़े लोग हैं। आपको अंदाज़ा है इनके पास पचपन महाविद्यालय हैं, 55 कॉलेजेस उस पूरे इलाके में इनके हैं, ऐसा माना जाता है।
हम्म।
कोई सामान्य व्यक्ति, ये एक कॉलेज नहीं होता है एक सामान्य व्यक्ति के पास है पचपन महाविद्यालय। और आप ये समझ लीजिए कि जो छह बार से अगर सांसद है, है ना, तो और उसके लगातार भी जीतने की ही संभावना है, वो दो हज़ार चौबीस में भी बहुत मजबूत है, कोई सामने खड़ा नहीं नजर आता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे व्यक्ति के बारे में अगर वो महिला कह रही है, आखिर है वो पहलवान, लेकिन है वो लड़की।
हम्म। हम्म।
और हर माँ बाप को देखिए, एक बात आपको बताता हूँ, मेरी बिटिया हो किसी की बिटिया हो, खेल में अगर वो जाना चाहती है, पढ़ाई में जाना चाहती है, तो उसकी सुरक्षा अगर सुनिश्चित है
हम्म।
तभी माँ बाप को ये ताकत आती है, भीतर की ताकत आती है कि वो हम भेजें उसे वहां, वो अकेली रहेगी और सुरक्षित रहेगी।
हम्म। हम्म।
अगर फेडरेशनों में इस तरह की बातें सामने आने लगेंगी तो वो जो विश्वास है इस देश के असंख्य सामान्य लोगों का, वो दरक जाएगा कहीं भीतर और फिर बड़ी मुश्किल हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत ज़रूरी है कि एक प्रेसिडेंट सेट होना चाहिए इन मामलों के ज़रिए भी।
हम्म। हम्म।
आज की तारीख में विनेश भी बहुत कमज़ोर नहीं है और बाकी लोग भी, ये सब सब अब अब एक सक्षम लोग हो गए हैं, पर जो संदेश जा रहा है वो बहुत गलत जा रहा है और उसे दुरुस्त करने की बहुत ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
इस मामले में एक्शन जो भी ले लें, लेकिन अगर वो विश्वास हिल जाएगा तो न खेल का भला होगा न समाज का।
हम्म। खेल की बात भी हो रही है, पॉलिटिक्स की बात भी हो रही है, समर्थक भी हैं और दूसरी तरफ जो खिलाड़ी कह रहे हैं, जो पहलवान कह रहे हैं, उनके समर्थक भी हैं। तो कुल मिलाकर ये पूरा मामला उलझा हुआ है, इसका सॉल्यूशन क्या निकलेगा? हालांकि खेल मंत्री कह रहे हैं हम बातचीत करेंगे, सरकार भी एक तरफ अपना पक्ष रख रही है, लेकिन ओवरऑल क्या होगा ये देखना दिलचस्प रहेगा। हमारे दर्शक भी बता सकते हैं कि पहलवानों पर क्या बाहुबली भारी पड़ गए हैं, कमेंट करके बताइए।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.